हेलो बेटा, six science non-coaching class में हम रीड कर रहे हैं बेटा नाइन्थ चैप्टर, ठीक है। कल हमने हैबिटेट्स के बारे में पढ़ा, ठीक है। हैबिटेट्स यानी कि आवास, किस तरह की जगह पे डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनिज्म सर्वाइव करते हैं, ठीक है। तो अपने पास तीन तरह के हैबिटेट हमने रीड किए थे, टेरिटोरियल है, एक्वेटिक है एंड एरियल। तो टेरिटोरियल क्या था बेटा? जो लैंड पे रहते हैं, जो लैंड से जुड़े हुए हैं, धरती से जुड़े हुए हैं, मिट्टी से जुड़े हुए हैं। सेकेंडली फिर अपने पास क्या है, एक्वेटिक हैबिटेट्स आए, यानी कि जो पानी में रहते हैं। एंड थर्ड वन एरियल, यानी कि जो हवा से जुड़े हुए हैं, जो अपने इन्वायरमेंट में, अपने सराउंडिंग में रहते हैं। तो हमने तीन तरह के अपने पास हैबिटेट्स थे वो रीड किए। अब हम आते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर, अपना क्या है बेटा, अडेप्टेशन। यानी कि हर एक जो ऑर्गेनिज्म होता है बेटा, उसकी क्या होती है, कुछ एक हैबिटेट होते हैं, हैबिट्स होती हैं, आदतें होती हैं, और उन्हीं आदतों के बेसिस पे वो इन्वायरमेंट के सराउंडिंग खुद को कैसे एडजस्ट करता है, वो क्या कहलाता है बेटा, अडेप्ट करना, यानी कि अडेप्टेशन कहलाता है। हम किसी चीज़ को कैसे सहन करते हैं, कैसे बियर करते हैं, वही क्या है बेटा, अडेप्टेशन है। तो देखो पढ़ते हैं, the organism, animal and plant live in different habitats. जो भी ऑर्गेनिज्म है, चाहे एनिमल है चाहे प्लांट है, वो अलग-अलग क्या होते हैं बेटा, आवास में रहते हैं, अलग-अलग तरह के घर होते हैं उनके। The surrounding of an element और plant affect it and life processes. जो हमारे आसपास की जो सराउंडिंग है, हमारा इन्वायरमेंट है, वो क्या करता है, हमारी लाइफ प्रोसेस यानी कि जीवन से जुड़ी हुई जो क्रियाएं हैं उनको क्या करता है बेटा, प्रभावित करता है। The animal, sorry, the animal और plant should have modification in shape, body organs, colour etcetera, ठीक है। जो एनिमल है या प्लांट है, उनकी सभी क्या होती है बेटा, शेप अलग होती है, बॉडी ऑर्गन्स अलग होते हैं, कलर अलग होता है। And has to develop such devices that enable it to adjust well in a particular habitat. और ये क्यों होता है बेटा इस तरह का स्ट्रक्चर, शेप या कलर, ताकि वो उसी क्लाइमेट की वजह से अपने आप को एडजस्ट कर पाएँ। इसलिए क्या होता है, इन सब में वेरिएशंस होती हैं, ठीक है। जैसे कैमल होता है, ऊँट होता है, उसका साइज़ बड़ा होता है, उसके जो पाज होते हैं, पंजे होते हैं, वो बड़े होते हैं, ताकि वो डेजर्ट में सर्वाइव कर पाए, ठीक है। उसके अंदर का फंक्शन अलग होता है, जो उसे क्या करते हैं, डेजर्ट के जो एरिया है उसको रहने में वो उसको कैपेबल बनाते हैं। फिश होती है, फिश का स्ट्रीमलाइन बॉडी होती है, जिसकी वजह से वो वाटर में ईजिली रहने के एबल होती है। तो इस तरह से बेटा जो भी ऑर्गेनिज्म होता है उसमें जितनी भी उसकी गुण होते हैं वो क्या होते हैं, उसकी हेल्प करते हैं उस सराउंडिंग में रहने में, ठीक है। This process of modification is called adaptation. और यही प्रोसेसेस क्या कहलाती हैं आपकी, एडेप्टेशन कहलाती हैं। The presence of specific feature और habits which enable a plant और animal to survive in a particular habitat is called adaptation. जो स्पेसिफिक फीचर्स होते हैं, आदतें होती हैं, जो किसी भी प्लांट और एनिमल को एक पर्टिकुलर हैबिटेट में, पर्टिकुलर एरिया में रहने के लायक बनाती हैं, ठीक है, उसे हम क्या बोलेंगे, एडेप्टेशन बोलेंगे।
Let us have a look at the problem and effect and the modification in animals and plant in two surrounding in an ocean and in a desert. अब हम एक देखते हैं, क्विकली रिवाइज करेंगे एक चीज़ को कि क्या क्या प्रॉब्लम है या क्या क्या इफेक्ट हैं जो एनिमल प्लांट की मॉडिफिकेशन के अकॉर्डिंग हमें देखने को मिलते हैं। कहाँ कहाँ देखेंगे बेटा? एक ओशन के देखेंगे, एक डेजर्ट का देखेंगे। दो एरिया हमने लिए हैं यहाँ पे, ओशन यानी कि वाटर में और डेजर्ट में, दो तरह की हम लेके चलेंगे। तो फर्स्ट क्या है? Surrounding of an ocean habitat, यानी कि पानी में रहने वाले की समुद्री जो हैबिटेट है उनके बारे में पढ़ते हैं। Plant and animals in sea और ocean are surrounded by saline water, यानी कि नमक वाले पानी से क्या होते हैं, ये घिरे होते हैं। जो भी प्लांट और एनिमल्स है पानी में रहते हैं, उनका पानी कैसा होता है? समुद्र का पानी बेटा खारा होता है, सलाइन वाटर यानी कि नमक की क्वांटिटी बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है। So for the better survival they should have feature for swimming and breathing in water. अगर इस तरह के पानी में अगर किसी भी जानवर को या किसी भी प्लांट को रहना है तो उसमें क्या होनी चाहिए, क्या कैपेबिलिटी होती होनी चाहिए उसमें कि वो इस पानी में स्विमिंग कर पाए और सांस ले पाए, ठीक है। नेक्स्ट आता है सराउंडिंग ऑफ ए डेजर्ट। अगर हमारे आसपास की सराउंडिंग डेजर्ट की है तो उसके लिए हमें क्या क्या अपने अंदर कैपेबिलिटी होनी चाहिए वो देखते हैं। Plant and animals in a desert face the problem of hot and dry climate and acute shortage of water. जो भी प्लांट या एनिमल होते हैं जो डेजर्ट्स में रहते हैं वो बहुत ज़्यादा गर्मी और सूखे का क्या करते हैं, फेस करते हैं, और वहाँ पे पानी भी नहीं होता, यानी कि बहुत कम पानी आपको मिलता है, शॉर्टेज ऑफ वाटर वहाँ पे रहती है। During the day it is very hot and nights are somewhat cool. दिन में हम अगर देखें तो बहुत गर्म होता है और रात के सन टाइम क्या होता है, यहाँ पे रात जो होती है वो ठंडी होती है। So the animal and plant should have feature to live in hot and dry climate. तो जो भी एनिमल और प्लांट है उनमें ये फीचर होना चाहिए कि वो इस हॉट और सूखे क्लाइमेट में अच्छे से रह पाए। They have to minimise the loss of water also, और उनमें जो लॉस ऑफ वाटर है वो बिल्कुल मिनिमम होना चाहिए, यानी कि ना के बराबर होना चाहिए। Let us see the special features adaptive by plant and animals living in ocean and deserts. अब हम क्या करते हैं बेटा, कुछ एक एनिमल्स और प्लांट्स के एग्जाम्पल लेंगे और उनके बेसिस पे देखेंगे कि क्या-क्या फीचर्स या होते हैं जो इनको यहाँ पे रहने के लिए अडेप्ट करते हैं, ठीक है। दोनों एरिया में हम वन बाय वन उसको कंसीडर करेंगे, ठीक है बेटा। तो आज की क्लास के लिए आपको इतना ही रीड करना है। इससे आगे हम अपने पास फिर आता है फिश और कैमल का डिफरेंस, यानी कि कल हम यही पढ़ेंगे, अपने पास यही टॉपिक रहेगा कि फिश किस तरह से एक्वेटिक एनिमल है और किस तरह सर्वाइव कर पाती है, और कैमल किस तरह से डेजर्ट एनिमल है और किस तरह से वो सर्वाइव कर पाता है, ठीक है बेटा। तो आपको जो ये आज करवाए इसको आपको रीड करना है। पीछे का बेटा आपका वर्क कंप्लीट होना चाहिए, जो भी एट्थ चैप्टर तक मैंने बुक वर्क है या क्वेश्चन आंसर है सारा कंप्लीट करवा रखा है। अगर किसी बच्चे का कंप्लीट नहीं है तो बेटा आप मेरे को बता दें, ठीक है, मैं आपको उसका पीडीएफ सेंड कर दूंगी, ठीक है बेटा। उसके साथ साथ आप आगे का जो रोज़ की क्लास होती है उसको कंटिन्यू देखते रहें, ठीक है बेटा।